वालकम बैक अगीन पिटा तो आज हम रसकस करेंगे आपका कारिया पत्रक नमबर साथ इसमें देखो क्या दिया हुए भारत एक क्रिशे प्रधान देश है इसलिए भारत में किसानों का बहुत महत्तव है भारत में किसान काफी महनती होते हैं इन्हें एक क्रिशक भी कहा जाता है वह दिन बर धूप में गर्मी में बार बर साथ में या फिर कड़ाके की सर्दी में भी खेतों में महनत का काम करते हैं और अनाज का उत्पादन करते हैं भारत की किसान जाता तर कहां रहते हैं गाउं म किसל की सुबे सुबे ही अपने खेट में काम के लिए निकलना पड़ता है और दिन पर खेटों में काम करते हैं, फसल उगाना एक बहुती मेहनत और ठका देने वाला कामे स्फागी आपको पता है वेटा, लेकिन फिर भी किसाने से पूरा दिन करता है, किसान की मैनत के कारण ही हम सोब लोगों को सस्ते में आज मिल पाता है किसान की खेती करने के लिए काफी पैसे खर्च करने पड़ते है हम सभी लोगों को किसानों को समान देना चाहिए और हो सके तो उसके लिए उसकी साहता भी करनी चाहिए तो अब इसने बोला खेती में प्रियोग होने वाले उजारों को उनके सही नाम से सुमेलित कीजिए तो बेटा अब मैं आपको बता रहे हूं इसको क्या बोलते हैं खुरपी इसको क्या बोलते हैं कुलहारी इसको क्या बोलते हैं फावडा अगले question में देखो इसनोंने क्या बोला खेती में काम आने वाले इन उजारों के लावा आप किसी हल जैसे इसने हल दिया हुए चलो मैं हलकी जैसे कि आपने लिख दिया हल हल के लावा आप क्या लिख दो कि हलकी picture बना दोगे हलकी picture कुछ ऐसी होती है तो बेटा आप हलकी picture net से देखके आप यहां पे बनाएंगे आगे देखो चितर को देखकर अपने आपके मन में विचारों को लिखें जैसे चीर के जमीन को मैं उमीद बोता हूं मैं किसान हूं जिन रात महनत करता हूं इसको देखके अगर हमारे मन में जो विचार आ रहे हैं उसको देखो एक दिन मेरी मेहनत रंग लाएगी जरूर रंग लाएगी जरूर भूखे को रोटी खिलाएगी जरूर अगर किसान मेहनत करेगा तभी अनाज सस्ता होगा अनाज सस्ता होगा तभी तो बिटा भूखे को रोटी मिलेगी तो आप आपको इसके इलावा अपनी तरफ से जो कुछ भी समझा रहा है वो आप लिख सकते हो तो यह थी आपकी वर्क्षीट जी सेपन मिलते हैं अगली वर्क्षीट में तब तक स्टे सेव स्टे हाल दी प्जून स्टे हो अगली तो आपकी वर्क्षीट पार सिर्प्ड़ियां अभाजी तो आपकी वर्क्षीट तो जी तो आम में जी तो तो यह जी जी एम में पर आपकी तो तो प्रोगे